आप देख रहे हैं JK news today और मैं हूं रमन सैनी। इस समय की बड़ी खबर जो है वो सुरक्षा के हवाले से जुड़ी हुई आ रही है और जो जानकारी मिल रही है कि एक टॉप हाई लेवल मीटिंग जो है सिक्योरिटी रिव्यू को देखते हुए इस समय श्रीनगर के अंदर चल रही है, जिसमें Jammu Kashmir के सभी टॉप के ऑफिसर्स जो जोन लेवल के हैं वो उस मीटिंग के अंदर हिस्सा ले रहे हैं। और ये मीटिंग जो है इस समय श्रीनगर में हो रही है और इस मीटिंग को हेड करने के लिए बाकायदा दिल्ली से एम एच ए यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर से भी कुछ अधिकारी जो हैं वो आए हैं और इस पूरी मीटिंग का एजेंडा जो है वो कहीं ना कहीं इस समय जो प्रिवेलिंग सिचुएशन सिक्योरिटी का kashmir घाटी और Jammu Kashmir के अंदर बना है उस पर डिस्कस करना है और किस तरीके से अमरनाथ यात्रा से पहले सुरक्षा के बंदोबस्त को स्ट्रेंथन करना है, उनको और मजबूत करना है। साथ ही साथ में मई के महीने में जी ट्वेंटी की मीटिंग होनी है, उसे किस तरीके से सुरक्षा मुहैया करवानी है, सुरक्षा प्रदान करवाना है, ये सारी इस समय जो सिचुएशन जो है वो वहाँ पर kashmir घाटी में और Jammu Kashmir के अंदर बनी है, उस पर गहन मंथन चल रहा है। इसमें दोनों जोन के ए डी जी पी rank के अधिकारी मौजूद हैं, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस उस मीटिंग के अंदर मौजूद हैं, साथ साथ में बी एस एफ, सी आर पी एफ और सिस्टर कंसर्न एजेंसीज जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं वो सब उस मीटिंग के अंदर मौजूद हैं और लगातार इस मीटिंग के अंदर गहन मंथन किया जा रहा है, चर्चा की जा रही है कि किस तरीके से Jammu Kashmir में जो अपकमिंग इवेंट्स आने वाले हैं, जिसमें बाबा अमरनाथ जी की यात्रा, एनुअल यात्रा है, जी ट्वेंटी की मीटिंग kashmir घाटी में होनी है और इसके साथ साथ में जो सिचुएशन आतंकवाद से निपटने के लिए लगातार कोशिश की जाती है kashmir घाटी में और Jammu में, ताकि उसे कुचला जा सके, दबाया जा सके, उसे सिर उठाने की कोशिश ना आ, किसी भी तरीके की जो उसकी कोशिश हो उसे आ, कामयाब ना होने दिया जाए। तो ये सारी सिचुएशन पर इस समय एक हाई लेवल मीटिंग जो है वो kashmir घाटी में श्रीनगर के अंदर चल रही है और ये मीटिंग अब से कुछ देर पहले शुरुआत हुई है और इस मीटिंग में सभी टॉप ब्रास जो ऑफिशियल्स हैं दोनों जोन के, चाहे वो Jammu जोन के हों चाहे वो kashmir जोन के हों, दोनों जोन के अधिकारी जिसमें C R P F, police, B S F और पैरामिलिट्री फोर्सेस जो अलग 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 विंग्स के पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं वो, और उसके साथ साथ में जितने भी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, सिस्टर कंसर्न एजेंसीज हैं, वो सभी इस मीटिंग में हिस्सा ले रही हैं और कोशिश यही की जा रही है कि किस तरीके से kashmir घाटी और Jammu के जो सिक्योरिटी सिचुएशन है, क्योंकि हाल ही में जिस तरीके से हीरानगर के पास में एक I E D blast हुआ, उसके बाद सांबा सांबा के विजयपुर इलाके से हथियारों का जखीरा मिला, तो लगातार पाकिस्तान Jammu Kashmir को जिस तरीके से डिस्टेबलाइज करने की कोशिश करता रहता है, उससे निपटने के लिए क्या कुछ और तैयारियां करने की जरूरत है, ड्रोन का जो खतरा बना हुआ है उससे किस तरह से निपटा जा सकता है, उसके साथ साथ में अमरनाथ यात्रा के दौरान में Jammu से लेकर kashmir में पूरे हाईवे पर किस तरह से सुरक्षा प्रदान करनी है। खासतौर पर सबसे अहम बात है जो जी ट्वेंटी की मीटिंग kashmir घाटी में आ, मई के महीने में होने वाली है, उसमें किसी तरह का कोई इंसिडेंट ना हो, ये एक बहुत, क्योंकि उसमें इंटरनेशनल बीस कंट्रीज़ के इंटरनेशनली लीडर्स जो हैं, जो उनके ऑफिशियल्स होंगे वो वहाँ पर पहुँचेंगे, तो वहाँ पर किसी तरीके की कोई चूक का चूक ना हो, वहाँ पर किसी तरह की कोई गड़बड़ी ना हो सके। इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इस समय ये एक High Level meeting जो है सिक्योरिटी रिव्यू को लेकर kashmir घाटी के श्रीनगर में चल रही है और इस मीटिंग में सभी टॉप ब्रास जितने भी ऑफिशियल्स हैं वो इस बात पर गहन मंथन कर रहे हैं कि kashmir की सिचुएशन और प्रिवेलिंग सिचुएशन को और बेहतर बनाने के लिए, यहाँ से आतंकवाद को जड़ से ख़त्म करने के लिए और क्या कुछ किया जाना चाहिए और जिस पर फोकस करने की ज़रूरत है। बाकी के अन्य खबरों के लिए आप बने रहें JK news today के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।